हलो माई डियर स्टुडेंट माई सेल्फ गौरु मिस्रा वेलकम जी एम मैट टुटोरियल देखिए लास्ट लेक्चर में कुछ प्रपर्टी से रिलेटर कोस्षन को आज हम आगे चलते हैं कुछ रिलेसं से की फार्मूले पर दिस्कूस कर लेते हैं कुछ फार्मूली का पढने के उसके बाद कुछ व theor करते हैं जो CBIAC की ओश बॉड के служile करते हैं मेरे चैनल पर जो भी नए हो मेरे इस वीडियो को देखने से पहले मेरे प्रिवियस वीडियो को देख करके क्लास्टेंट को तब इसको देखेंगे ज्यादा समझ पाएंगे और ज्यादा प्रॉपी को गेन कर पाएंगे क्लियर है चलिए आगे बढ़ते हैं relation between SCF और LCM देखी SCF और LCM आपको मैंने लास लेक्षे बढ़ता था highest common factor, least common multiple तो SCF, LCM जैसे दो नमबर का अगर आपको निकालना हूँ, A और B को, दो नमबर, दो पास्ट्य इंटीजर की बात हो रही है, तो उनमें एक फार्मूला है कि SCF of A and B and LCM of A and B is equal to product of number, अब यहां से आप क्या case बना सकते हैं, आप यहां से आप क्या कर सकते हैं, यह SCF को यहीं रहने दीजे, LCM को डिनाम ने टर्म ले जाए, LCM को जब डिनाम ने टर्म लाएंगे तो एक रास B अपान LCM, A भी मिलेगा, और जब हम LCM को इस्टे रहने दें, LCF को डिनाम ने टर्म ले जाए, A by B के, क्लियर है, देखे, आप देखे, तीन नमबर, अगर आपको थ्री नमबर दे दिया जाए, उनका LCM, SCM में रिलेशन पूछ ले, तो आप कैसे करेंगे, ज़्यादा तर आप question, वही division method लगाएंगे, लेकिन यहाँ पर भी ऐसे फार्मूले आपको तैयार होने चाहिए, तो यहाँ 3 positive number अगर ABC है, उनकी बीच में relation क्या है, जहां से देखे, SCF of ABC, मतलब तीनों नमबर का SCF किसके equal होगा है, product of 3 numbers ABC into LCM of ABC upon LCM of AB, LCM of BC into LCM of CA, यह सब बहुत basics हैं, आपको याद होने चाहिए, इसी तरह जब LCM of ABC आप यहाँ इस्तिर कर दीजिए, इस्टे रहने दीजिए, बाकी सब को इसके product मिले जाएए, और इसके denominator मिलाएए, तो यह वाला relation आपको मिल जाएगा, I hope कि अगर आप इसको समझ रहे हैं, तो इसकी screenshot ले लीजिएगा, otherwise आप जो है, इस वीडियो को save करके रख लीजिएगा, clear है, देखिए मैंने question को यहाँ discuss कर रहा हूँ है, if SCF आपको किसी दो नमबर का 2 है, और उनका product, मतलब दो नमबर मान लिया, X और Y, A या B जो भी माने, और SCF आप XY आपको दिया हुआ है, XY क्या दिया हुआ है, 2 दिया हुआ है, और product दिया हुआ, मतलब X into Y दिया हुआ है, कितना दिया है, 120, आपको क्या पूछ रहा है, LCM, तो फार्मूला आपको याद होगा, SCF into LCM बराबर product of numbers, जब आप इनकी value ले जाकर यहां substitute करेंगे, तो substitute करने पर ABC, SCF of AB की value रग दी, LCM of AB, और product of A and B क्या हो जाएगा, product of A and B आपको दिया हुआ है, 120, LCM AB 120 upon 2, कितना आ गया, 60, तो बहुत easy question है, फार्मूला पर simple simple based take down है question, इसी तरह एक question आपको दिया हुआ है, 35, दो नंबर का, 35 और 45 का, दो नंबर का LCF कितना है, 5, मतलब LCM आपको 5 दिया हुआ है, और दो नंबर कौन-कौन से है, 35 into 45, LCM भी 35 दिया हुआ है, LCM आप 35, 45 का भी 63 दिया हुआ है, मतलब LCM आपको 63, SCF 5, और then find the value of A, यहाँ पर देखे, ध्यान दीजिए, मैं एक चीज़ छोड़ रहा हूँ, LCM आपको दिया है, इन दोनों नंबरों का 63 into A, जब 63 into A दिया होगा, तो आप देखी 63 into क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, जब 63 into A जब हो जाएगा, तो इनको प्रॉड़ेट करेंगे, यह को इस्टे करेंगे, 35 into 45 upon 5 into 63, कितना आ जाएगा, 5 यह सिंपल है, आप इसको कॉपी पेन से साल कर लिजेगा, ऐसे कोशन इंपोर्टेंट है, एक देखे होट्स में कोशन है, इंपोर्टेंट में कोशन है, सी अप आफ थी नंबर पर डिसकसन है, जैसे भी मैंने फार्मूला बताया, तो टाइप टू वाला वो इस पर डिपेन्डेंट है, 28 है, 35 है, अगर नहीं दिख रहा हो, 35 है, 343 है, का रहा है, SCF 7 है, तीन नंबर का दिए गए थी नंबर, 28, 35, 343 का है, और फार्मूला आपको याद होना चाहिए, एक फार्मूला याद रखे, यही एक फार्मूला याद रखे, यही एक फार्मूला याद रखे, LCM of ABC is equal to product of number into SCF ABC upon SCF ABC, SCF BC, SCF, दिखान दीजे, इन दोनों में ठोड़ा डिफरेंस है, दोनों फार्मूले में, देखे, यहाँ पर, वहाँ पर LCM AB था, LCM BC था, LCM CA, यहाँ पर क्या है, SCF है, SCF है, SCF है, तो ऐसे कोशनों को, ऐसे फार्मूले को आपको याद रखना होगा, तो क्या कर रहे हैं, सबसे पहले देखे, तीनों नमबर आपको रख देने है, SCF आपको दिया हुआ है, इसका, कितना दिया है, 343, SCF आपको 7 दिया हुआ है, और यह तीनों नमबर है आपकी, और divided by SCF सब कर निकाल लेजिएगा, तो 7, 7, 7, कैसे निकालेंगा, आपको जानते हैं, प्राइम फेक्टराजेशन भी जानते हैं, डिवीजन भी जानते हैं, तो बहुत इसी है, आइकन को नोटिफाई कर लें, ताकि उनको समय पर अपना वीडियो का अपडेट मिलता रहा है, और मेरे चैनल पर जो पहले सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को लाइक करें, सेर करें, थैंक यू.